प्रिया कांति जुका दराइस कराऊं तुमको आओ वक्तो स्री बिंदावन गुमाऊं तुमको आओ वक्तो स्री बिंदावन गुमाऊं तुमको लीला व्रंदा पिपिल्की ती निलोक ते न्यारे तो भगवान स्री कृष्णा पांडवों को लेकर द्रोबदी को लेकर पितामा भीष्म के पास गए पितामा भीष्म के पास जब गए और पितामा भीष्म के पास पहुँच कर पितामा भीष्म बहुत सुंदर ग्यान दे रहे थे उपदेश दे रहे थे भगवान सी कृष्ण का दर्शन कर रहे थे और जब भगवान सी कृष्ण का दर्शन कर रहे थे तो बड़ा ही सुंदर सुंदर उपदेश दे रहे थे तो जब बहुत सुन्दरुपदेश पितामा भीस्म दे रहे थे, से कृष्ण की बंदना कर रहे थे, तो अचानक से द्रोबदी मुस्कुरा दी, द्रोबदी हसी आ गई, द्रोबदी हसने लगी, तो द्रोबदी जब हस रही थी, तो पितामा भीस्म ने पूछा, बेटी तुम क्यों हसी, बुले नहीं पितामा गलती हो गई, ऐसी कोई बात नहीं है, बुले नहीं बेटी, अच्छे गर की बहु हो, और तुम कोई साधरन इस्तरी नहीं हो, तुम बहुत महान हो, भारत की ब यह बज़ा नहीं हसती है, कोई नहीं कोई बज़ा जरूर है, बताओ तुमारे असने के पीछे रीजन क्या है, राज क्या है, तो जबाब दिया, बुले महाराज, आज जब इतने सुन्दर सुन्दर आप उपदेश दे रहे थे तो बड़ा आश्यर हुआ आपके मुख से यह उपदेश सुनकर, बुले क्यों, बुले आज तो आप इतनी सुन्दर बाणी से हमें उपदेश दे रहे हो, अच्छा लग रहा है, लेकिन उस दिन आपका यह ज्यान कहां चला गया था, जब दुर्योदन के कहने से दुस्वासन मेरे तनक के बस्तर खींच रहा था, औ और आप भी वह मوجود थे तो कम से कम आप इतना कर सकते थे, कि आप दुस्वासन को मना करते दुर्योदन को समझाते, लेकिन आपने वह भी नी किया, उस दिन आपने विरुकुल कुछ कह ही नहीं और आज, जब आप सरसया पर पड़े हैं, बाणों की सया पर पड़े हैं, तो आज आपका ज्ञान जागृत हो रहा है इसका मतलब है कि दुख में हो तो ज्ञान और सुख में थे तो इस तरीका अपमान भी आपको दिखाई नहीं पड़ा तो पेदामय वीश्म ने कहा बेटी तुमारा बचन एकदम सत्य है तुमारा बचन एकदम सत्य है पर तुम जानती हूँ जिस समय तुरियोधन के कहने से दुशासन तुमारे तन के बस्तर का हरण कर रहा था तो एक बात याद रखिए दोस संग का भी होता है और दोस अन का भी होता है हम कैसा अन खाते हैं उससे हमारी बुद्धी का निर्मान होता है हम कैसे लोगों का संग करते हैं उससे हमारे चरित्रों का निर्मान होता है उस समय मेरा संग किसका था दुरियोधन का मैं किसका अन खाता था तो दुरियोधन का अन खाने के बाद क्या मेरी बुद्धी उतनी पवित्र हो सकती थी उसके अन से बने हुए रक्त से में जिन्दा था तो मैं दुर्योधन के अगेस्ट नहीं जा सका उस समय लेकिन आज तुमारे पती ने मेरे तन को बाणों से छेद छेद कर इस सर से आप लुटा दिया तो जो दुर्योधन के अन से मेरा रक्त बना था वो तुमारे पती ने वो रक्त बहा दिया और वो रक्त बह जाने के बाद जो अपवित्र रक्त था वो बह गया और जो बचा हुआ पवित्र रक्त है वो बचा हुआ है और उस रक्त में सिवाए ज़्यान के, सिवाए प्रेम के, सिवाए अच्छे विचारों के और कुछ नहीं आज हमारे समाज में जो भी कुरूतियां आ रही हैं ये ब्यक्ति आकास से नहीं टपके हैं जिन जिन लोगों के नाम आप ले रहे हूँ ये हमारे ही समाज के लोग हैं हमारे ही जैसा अन्न खा रहे हैं हमारे ही द्वारा दिया हुआ उन्होंने अन्न खाया है मैं सारा ब्लेम आपको नहीं दे रहा हूँ उनको भी नहीं दे रहा हूँ लेकिन उस समाज को दे रहा हूँ अगर उसी दिन फांसी दे देते, तो किसी और की हिम्मत ये काम करने की नहीं होती, आप सौधी चले जाएए, आप अरब वहाँ चले जाएए, आप किसी को नजरें उठा कर नहीं देख सकते, अगर देख लिया, तो परणाम आपको भोगना पड़ेगा, और बूरा परणाम हमारे वारत में ऐसा नहीं है, क्यों नहीं है, हम डबल गेम खिलते हैं, तो हमको पवित्रता रखनी चाहिए भोजन में, हमको पवित्रता रखनी चाहिए संग में, और जब भोजन में पवित्रता होगी, जब संग में पवित्रता होगी, तो निश्यत तोर पर पिता मैं व इसम की गलती थी कि जब द्रोबदी का चीरहरण हो रहा था उनके मुंग से एक सब्द नहीं निकला एक सब्द नहीं निकला जो कि निकलना चाहिए था बड़े होने के नाति ये कह सकते थे कि आप ऐसा मत करो लेकिन नहीं कह पाए क्यों क्योंकि संग गलत था क्योंकि अन गलत था जिसकी बज़े से ये सब हो गया तो आज कृष्ण का दर्शन किया और रक्त बह गया आज संग अच्छा हो गया पांडवों का संग है भगवान से कृष्ण का संग है और वो रक्त बह चुका है तो आज वो सुन्दर विचार भगवान से कृष्ण के दर्शन हो रहे हैं और वो कह रहे हैं मेरी विचार मेरी बुद्धी रूपी बेटी से आप विवा कर लिजिए पिता मैं बीस मैं ऐसा कह रहे हैं विश्व शांती सेवा चेरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज फेस्बुक पर पुझे महाराज जी के अधकारिक पेश को लाइक करने के लिए देवकी नंदन ठाकुर जी सर्च करें ट्वीटर वर पुझे महाराज जी को dn-thakur-g फालो करें